Hello guys, welcome back to the another video. तो कैसे हो आप लोग? I hope अच्छे को स्वागत करते हैं आपकी एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में नया प्लेलिस्ट स्टार्ट करूँगा जिसमें मैं सर्चिंग क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। बोल सकते हो बाइनरी सर्च के सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा Amazon में पूछे वाले। लास्ट मैंने प्लेलिस्ट जो खत्म किया उसमें Amazon के एरे वाले प्लेलिस्ट मैंने ख़त्म कर दिए। 27 प्रॉब्लम मैंने डिस्कस किए। चेकआउट करना चाहते हो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो। सारा प्लेलिस्ट Hindi में बनाया है। 27 क्वेश्चन जो Amazon ने लास्ट पूछे हुए हैं, काफ़ी अच्छी प्लेलिस्ट है वो, वो जाके चेकआउट कर लीजिए। आज के इस वीडियो में अगेन Amazon का सर्चिंग क्वेश्चन उठाऊंगा, टोटल 12 क्वेश्चन होंगे, तो वन बाई वन करके डिस्कस करेंगे। आज की जो सबसे पहला प्रॉब्लम है वो है square root of the number. ठीक है, यहाँ पे हमें square root of the number find करना है। जैसे सपोज करो कि हमारे पास एक नंबर गिवन है सिक्सटीन, सिक्सटीन इसका square root क्या होगा? 4 ऑब्वियसली। एक नंबर है 25, इसका square root क्या होगा? 5 ऑब्वियसली। और अगर हमारे पास एक नंबर गिवन है, मान लो नंबर गिवन है 5, इसका square root क्या होगा? 5 का square root तो मतलब हमें क्या लेना है, हमें फ्लोर वैल्यू लेना है, तो इसका square root 2 हो जाएगा। जैसे 28, इसका square root क्या होगा? इसका square root तो देखो अब 28 जाओगे तो 25, मतलब 25 अगर 5 का लोगे, 6 का लोगे तो 36, इसके बीच में लाई करेगा। तो हमें क्या लेना है, हमें फ्लोर वैल्यू लेनी है, तो हमें क्या हो जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर 5 हो जाएगा। ठीक है, तो ऑब्वियसली आप लोग समझ गए होंगे। तो अगर इसको Brute Force की तरफ आप लोग सोच रहे होगे कि Brute Force कैसे करेंगे, तो आपके दिमाग में Brute Force क्या आएगा, मतलब इनबिल्ट फंक्शन यूज़ करोगे, square root वाला जो भी होगा square root का फंक्शन इनबिल्ट फंक्शन यूज़ करोगे, एरे वाला नंबर डॉट square root करके अपना वहाँ से कर सकते हो। ठीक है, और एक तरीके से और कर सकते हो अगर Brute Force approach की तरफ सोचे, सोचो अगर हमें square root बोला है, square root निकालना है तो square root ऑफ 5 में भी, ठीक है, ये हो सकता है, या फिर ठीक है चलो square root ऑफ 5, इसको भी क्या कर सकते, square root ऑफ 16, ठीक है, ये दो मान लेके चलते, इसको क्या हम ये लिख सकते हैं, क्या हम ये लिख सकते हैं square root of one by two लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है, अंडर रूट की वैल्यू वन बाई टू होती है, क्या हम इसको ये भी लिख सकते हैं square root of zero point five, obviously यहाँ पे भी लिख सकते हैं 16 के पावर, मतलब 16 के पावर वन बाई टू, इसको ये भी लिख सकते हैं 16 के पावर 0.5। ठीक है, इसका मतलब क्या हो रहा है समझ रहे हो, 16 के पावर 0.5, अगर हम ये कर दें तो हमारे आंसर मिल जाएगा, मिल जाएगा जो होगा आंसर। ठीक है, नहीं होता अगर करके दिखाते हैं आप लोग को। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या बोला, हमने बोला हमें क्या करना है, हमें बस रिटर्न करना है, एक आंसर ले लेते हैं, उस आंसर में क्या होगा, हमने बोला कि n मल्टीप्लाई बाई 0.5, 0.5, बस ये मल्टीप्लाई कर दो। लेकिन एक चीज़ करना होगा, ये आंसर इंटीजर में नहीं देगा, हमें इंटीजर में लेना होगा, तो इसके वजह से हम इंटीजर में दे देते हैं, क्या पता है फ्लो फ्लोट वैल्यू भी दे दे। ठीक है, तो हम इसलिए इंटीजर में लेके चलते हैं, सबमिट करते देखना सक्सेसफुल सक्सेसफुल सबमिट हो भी जाएगा। ओके ओके, हमने रिटर्न कुछ नहीं कराया, सॉरी, तो यहाँ पर रिटर्न करा देते हैं, रिटर्न आंसर। तो ये देख सकते हैं ये सक्सेसफुल सबमिट होगा यार, अच्छे से चलेगा। ये बोल सकते हो Brute Force approach हो गया जिसका हम लोग पावर निकाल रहे हैं। ठीक है, आप पावर भी लेके कर सकते हो, पी ओ डब्ल्यू ब्रैकेट में नंबर और उसके बाद कितना पावर करना, देख सकते हो सक्सेसफुल सबमिट हो गया। ठीक है, अब बढ़ते हैं थोड़े आगे, थोड़े और अप्रोचेस की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, इसके और अप्रोच देखते हैं।
इसके और अप्रोच देखते हैं। नेक्स्ट अप्रोच क्या होगा, हम्म, बोल सकते हो काइंड ऑफ बेस्ट केस बोल सकते हो इसको। तो हमें क्या फाइंड करना है, 28 का, सपोज करो 28 का square root, तो क्या 1 से लेके 28 नंबर हो सकता है पूरा? हम लोग लीनियरली ट्रेवर्स करें, एक लूप चला दें, 1 आए, 2 आए, 3 आए, 4 आए, करते करते 28 जाए। और, और square root मतलब क्या हुआ, square root मतलब क्या हुआ, 1 multiply by 1 is equal to 1, 2 multiply by 2 is equal to 4, 3 multiply by 3 is equal to 9, 4 multiply by 4 is equal to 16। ऐसे ही वर्क करता है ना, 5 multiply by 5 is equal to 25, 6 multiply by 6 is equal to 36, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं कि हम लोग सोच रहे हैं कि हम सोच रहे हैं कि यार एक लूप ट्रेवर्स करते हैं, लीनियरली ट्रेवर्स करते हैं, सारे 1 से स्टार्ट करते हैं, 28 तक जाएंगे वर्स्ट केस में, ठीक है। और हम ये कंडीशन चेक कर लेते हैं। अब देखो पहले आया 1 के लिए चेक किया, फिर 2 के लिए चेक किया, फिर 3 के लिए चेक किया, और चेक करेंगे और ये एलिमेंट को आंसर के साथ कंपेयर करते रहेंगे कि हमें पास छोटी वैल्यू है कि बड़ी वैल्यू है, ठीक है। अब 1 आया, देखा छोटी है, हमारे टारगेट से छोटी है, ठीक है। फिर 4 आया छोटी है, 9 आया छोटी है, 16 आया छोटी है, 25 आया भी छोटी है। अब जैसे ही 36 पे गए हम लोग, हम लोग देखा 28 से बड़ी मिल गई। इसका मतलब क्या हो गई कि इसके पहले वाला जो होगा वो मेरा आंसर होगा, इसके पहले वाला आंसर होगा, तो हमें यही वैल्यू चाहिए, तो बस हम ये वैल्यू स्टोर कर लेंगे। अब आप सोच रहे हो इसको करेंगे कैसे, हम बताते हैं, जल्दी से ड्राई रन कर देते हैं, ठीक है। अब हमने क्या बोला, अब हम क्या बोले, हमने सबसे बोला कि ऊपर एक आंसर रख लेते हैं, ठीक है, आंसर स्टार्टिंग में 1 हो जाएगा, ठीक है। एक फॉर लूप चला देते हैं, फॉर I in range. अब रेंज कहाँ से होगी, 1 से होगी, कहाँ तक जाएगी, जो एन की वैल्यू होगी वहाँ तक जाएगी, ठीक है। अब हमने क्या बोला, हमने क्या बोला कि जो मेरा आई है मल्टीप्लाई बाई आई, ठीक है, अगर मेरी कब तक चले, अगर मेरी छोटी है और इक्वल है किससे, एन से, ठीक है। इफ़ यहाँ पे कंडीशन लगा दे, इफ़ ये है, ठीक है, तो मेरा क्या करे, तो मेरा answer is equal to I दे दे, ठीक है। अब देखो आंसर में क्या है, सबसे पहले I one one into one आया, देखा वन ट्वेंटी एट से छोटा है, हाँ, तो आंसर 1 हो गया। फिर आंसर यहाँ अपडेट होकर 4 होगा, फिर अपडेट होकर 9 होगा, फिर अपडेट होकर 16 होगा, फिर अपडेट होकर 25 हुआ, ठीक है। और जैसे ही अपडेट होकर 16 हुआ यहाँ पे, जैसे ही अपडेट होकर 36 वाला केस आएगा, ये देखा ये तो ओवरफ्लो कर गई, तब के लिए क्या करो, तब के लिए मैंने बोला, तब के लिए क्या कर दो, एल्स, एल्स ब्रेक कर दो, ठीक है, ब्रेक कर दो। तो हमें क्या होगा, इससे क्या होगा, इससे जैसे ही 25 तक ही आंसर हमारे पास स्टोर हुई, मतलब 25 तक हो जैसे ही, अब देखो ये ओवरफ्लो हुआ, आई की वैल्यू 6 हुई, ठीक है, 6 हुई, यहाँ पे ये ब्रेक कर गया, तो हमारे पास आई में क्या आंसर में 25 जो है लास्ट स्टोर हुआ था, ठीक है। अब इसको इंप्लीमेंट करते हैं, इंप्लीमेंट करके दिखाते हैं आप लोग को, ज़्यादा अच्छे से क्लियर समझ में आएगी। हमने क्या बोला कि हमने बोला कि एक आंसर रख लेते हैं जो कि आंसर की स्टार्टिंग वैल्यू 1 होगी, और फॉर I in रेंज कहाँ तक, वन से स्टार्ट करेंगे एन तक चलाएंगे, ठीक है, यहाँ तक चला दिया। अब हमने क्या बोला, if, if I multiply by I, sorry I, अगर मेरा क्या है छोटा है और इक्वल है किससे, एन से, तो हम लोग क्या बोले आंसर में दे दो तुम आई, ठीक है, और उसके बाद एल्स आ, क्या कर दो, ब्रेक कर दो, ब्रेक कर दो बस, यहाँ पे रिटर्न कर दो किसको, किसको आंसर को, जो होगा वो मेरा आंसर हो जाएगा। ये Brute Force Approach है, ठीक है। अब देखते हैं इसकी कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होती है, देख सकते हो सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। अब इसकी कॉम्प्लेक्सिटी के बाद डिस्कस करते हैं कि कितनी कॉम्प्लेक्सिटी लगी, ठीक है, देख सकते हो ये ऑब्वियसली सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा, ठीक है, सक्सेसफुल सबमिट हो गया। अब इसकी कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो कॉम्प्लेक्सिटी देखो, कॉम्प्लेक्सिटी देखो कितनी गई होगी पूरी, हम लोग वन से लेके सब जो अभी के ट्वेंटी एट है, क्या पता वर्स्ट केस में एन तक जाए, तो ओ ऑफ एन लगी, ओ ऑफ एन लगी। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करेंगे तो ओ ऑफ वन लगी, कोई स्पेस नहीं लगी। तो क्या इसको इंटरव्यू में बोलोगे तो क्या इसको और ऑप्टिमाइज कर सकते हो? अगर इंटरव्यूअर बोला और ऑप्टिमाइज कर सकते हो, तो आप लोग को पता है कि ओ ऑफ एन से छोटी क्या हो सकती है, ऑब्वियसली लॉग एन हो सकती है, लॉग एन, ठीक है। अब लॉग एन की तरफ आप लोग सोचो कि बाइनरी सर्च कैसे लगाएं, ये तो कोई नंबर है ही नहीं, ये तो बस हमें पास एक नंबर दिया है, तो कोई एरे नहीं है, ठीक है। तो इससे आगे बढ़ने से पहले बाइनरी सर्च में आप लोग को एक केस और बता देता हूँ, इसको थोड़ा ऑप्टिमाइज कर सकते हो, ओ ऑफ एन की जगह ओ ऑफ डिवाइड इतना कर सकते हो। कैसे? तो यार आप किसी केस में देखोगे ना, जैसे अभी केस में क्या था, वन से लेकर ट्वेंटी एट तक जा रहा था मेरा, ठीक है, एरे को हम ट्रेवर्स कर रहे थे ट्वेंटी एट तक, क्यों ना हम पूरा ट्रेवर्स ना करके हाफ तक करें, क्योंकि मेरा आंसर हाफ के अंदर ही होगा किसी भी केस में। देखो जैसे अगर टू है, इसका आंसर क्या होगा, वन होगा। अगर आंसर अगर टू डिवाइडेड बाई टू करो, ठीक है, वन, यहीं तक हम लेंथ पे ट्रेवर्स करते हैं, बस वन तक करते हैं तो वन आंसर मिलेगा। अब आंसर टेन हुआ, ten divided by two is equal to five, five के अंदर ही लाई करेगा, लेकिन ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, छोड़ो जाने दो इसको, ठीक है, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। अब हम बात करते हैं बेस्ट केस में। अब सोचो बाइनरी कर, बाइनरी सर्च कैसे अप्लाई करोगे, इसमें हमारे पास तो बस एक नंबर दिया है, एरे दिया नहीं, तो हम लोग एरे बनाएंगे, ठीक है। एरे कैसे बनाते हैं, यहाँ पे देखो हम लोग क्या किया कि वन से लेके क्या करेंगे, अब फिर वापस से वन से लेके कहाँ तक, ट्वेंटी एट तक नंबर लिख लेते हैं। अब इसको क्या होगा, ये मेरा लो पॉइंट करेगा, ये मेरा हाई पॉइंट करेगा, मिड निकाल लेते हैं, twenty eight plus one divided by two is equal to कितना हुआ, fourteen, twenty nine divided by two कितना हुआ, फोर्टीन हुआ। फोर्टीन क्या हो जाएगा मेरा, फोर्टीन जो होगा यहाँ पे फोर्टीन कहीं होगा, ये क्या हो जाएगा, ये मिड हो जाएगा, ठीक है। हम लोग सेम अप्लाई करते हैं, बाइनरी सर्च करते हैं। अब बाइनरी सर्च में क्या होगा, अब हम लोग फोर्टीन हुआ तो हमने क्या लिखेंगे कि mid multiply by mid, check करेंगे क्या अगर छोटा है और इक्वल है किससे, मेरा एन से, ये कंडीशन चेक करेंगे। अब देखा fourteen multiply by fourteen, fourteen multiply by fourteen, भाई ग्रेटर हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया। क्या हम कह सकते हैं, क्या हम कह सकते हैं कि एन से बड़ा होगा, इसका मतलब हमारे पास ये वाली चीज़ की इसके राइट में मिड के राइट वाली वैल्यू की ज़रूरत नहीं है। हमें पता चल गया इसका जो एलिमेंट होगा, मतलब जो आंसर होगा वो मेरा लेफ्ट में लाई करेगा यहाँ से यहाँ तक। क्या हम कह सकते हैं, ऑब्वियसली कह सकते हैं। तो अब क्या हो जाएगा, अब मेरा लो मेरा यहाँ पॉइंट करेगा, हाई कहाँ पॉइंट करेगा, मिड माइनस वन पे, मिड माइनस वन पे, तो कहाँ पे हो जाएगा, हाई बोल सकते हैं हाई थर्टीन पे लाइक करेगा। अब मिड क्या होगा, thirteen plus one divided by two is equal to seven, ठीक है, सेवन पे लाइक किया, ठीक है। अब मेरा क्या होगा, ये मिड हो गया, ये लो हो गया और ये हाई हो गया। अब निकालेंगे, अब सेवन मल्टीप्लाई बाई सेवन, क्या हम बोल सकते हैं ये भी ग्रेटर है मेरा एन से, हम बोल सकते हैं ये भी ग्रेटर देन एन से। तो क्या हम कह सकते हैं कि भाई इसका ग्रेटर आ गया, हमें नहीं जरूरत है भाई, तुम ऑब्वियसली अभी मीट तक ही बड़े हो तो हमें तुमसे छोटी वैल्यू चाहिए, तुम बहुत ऊपर निकल गए हो, बहुत आगे चल गए हो, तो हटा दो यार, तो ये भी हटा दिया। तो क्या हम बोल सकते हैं कि जो मेरा लो होगा अभी भी वन पॉइंट करेगा और मिड माइनस वन, मिड जो मेरा होगा सिक्स होगा, ठीक है, six plus one divided by two is equal to three, क्या कह सकते हैं, ठीक है। लो मेरा वन पे पॉइंट करेगा, मिड मेरा यहाँ पॉइंट करेगा और हाई मेरा यहाँ पॉइंट करेगा, क्या हम कह सकते हैं, ऑब्वियसली अभी तक तो सही चल रहा है। अब हमने लिया क्या, थ्री मल्टीप्लाई बाई थ्री, क्या ये बड़ा ये छोटा मिल गया मेरे को, किससे, एन से, तो क्या हम कह सकते हैं ये मेरा एक आंसर हो सकता है, फाइनल आंसर नहीं, ये मेरा एक आंसर हो सकता है। इसका मतलब कि हमें एक आंसर, जैसे सपोज करो कि अगर हम 28 के लिए ले रहे थे, तो 28 के लिए पॉसिबल आंसर क्या था, one multiply by one is equal to one, वो भी छोटा है, two multiply by two is equal to four, ये भी छोटा है, three multiply by three is equal to nine, ये भी छोटा है, four multiply by four is equal to sixteen, ये भी छोटा है, five multiply by five is equal to, ये भी छोटा है, six multiply by six is equal to thirty six, ये बड़ा हो गया। तो हम ये पांचों केस स्टोर करके चलेंगे और इसमें से जो मैक्सिमम होगा, जो क्लोजेस्ट होगा उसको रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो हम लोग फाइव रिटर्न कर रहे थे क्योंकि ट्वेंटी फाइव नज़दीक था, तो इसकी वजह से क्या हम ये थ्री को स्टोर करके चल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या बनाते हैं, एक आंसर बना देते हैं, वो आंसर से बोलेंगे लो भाई हमें एक वैल्यू मिल गया जो हमारे जो जो हमें चाहिए आंसर से उससे छोटी आ रही मल्टीप्लाई करने पे, क्या तुम उसको स्टोर करके रख सकते हो, बोलेगा हाँ ठीक है, हम थ्री स्टोर करके रख लेते हैं, ठीक है। अभी के केस में ये थ्री स्टोर करके रख लिया, ठीक है, ये थ्री स्टोर करके रख लिया। तो बोला कि चलो बाइनरी सर्च को कंटिन्यू करते हैं। तो बोला कि भाई देखो तुम मतलब हमें छोटे बड़े मिलो, तो क्या अब हम बोल सकते हैं कि इधर वाले में मिला होगा वन मिला होगा टू मिला होगा, तभी तो थ्री तक आया, ठीक है। तो हमें तुम मिल चुके हो भाई, हमें एक, एक मिल गया वैल्यू जो मैक्सिमम टारगेट यहाँ तक तीन आ चुका है, तो हम बोल सकते हैं लेफ्ट की जरूरत नहीं है, ऑब्वियसली बोल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं वन, ठीक है। अब क्या हम बोल सकते हैं कि जो मेरा मिड होगा, अरे सॉरी लो होगा, वो मिड प्लस वन हो जाएगा, तो कहाँ पे होगा लो मेरा फोर पे लाई करेगा और हाई कहाँ पे होगा सिक्स पे ही होगा, तो मिड क्या हो जाएगा six plus four is equal to divided by two is equal to ten, ठीक है। क्या हो जाएगा ये डिवाइड, ये सॉरी फाइव, ठीक है। तो क्या हम बोल सकते हैं कि मेरा मिड जो है वो फाइव पे लाई करेगा, ठीक है। अभी हम अभी यहाँ पे देख सकते हैं आंसर कितना लेके चल रहा है, आंसर मेरा तीन स्टोर हो चुका है, ठीक है। तो हम क्या हम बोल सकते हैं लो मेरा यहाँ पॉइंट करा, हाई मेरा यहाँ पॉइंट करा है, सॉरी मिड मेरा यहाँ पॉइंट करा है और हाई मेरा यहाँ पॉइंट करा है, ठीक है। अब इस केस में क्या मिड और निकालते हैं, फाइव मल्टीप्लाई बाई फाइव, क्या ये देखा क्या तुम छोटे हो किससे, मेरा एन से, हाँ यार एक केस और मिल गया। तो बोलेगा मीड तुमने थ्री लिया था, क्या तुम देखो कि यार हम मैक्सिमम तुम हमसे मतलब तुमसे बड़ा कोई मिल गया तो कि तुमको उसको हटा के इसको अपडेट कर दो, तो बोलेगा ठीक है आंसर हम इसको हटा के फाइव को यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ फाइव हो जाएगा, तो फाइव मिल गया। तो क्या हम कह सकते हैं, कह सकते हैं कि भाई तुम थ्री तक तो अभी तक हमें मिल गए थे, अब फाइव तक भी मिल गए हो, हमें तुम तुम्हारे पहले की ज़रूरत नहीं है।
अब तुमसे बड़े वाले को चेक करेंगे हम, क्योंकि तुम्हारे तुम ऑब्वियसली सॉर्टेड है तो तुम एक मैक्सिमम क्राइटेरिया मिल गया, पीछे वाला ऑब्वियसली छोटा ही होगा, तो इसको रिमूव कर दो, ठीक है। रिमूव कर दो तो क्या हो जाएगा, मीट कहाँ पे पहुंच जाएगा, मीट प्लस वन, लो कहाँ पे होगा, मीट प्लस वन पे चला जाएगा, लो मेरा कहाँ पे चला जाएगा, मीट प्लस वन मतलब सिक्स पे, हाई कहाँ चला जाएगा, वो भी सिक्स पे आएगा, मीट कहाँ पे होगा, मतलब लो भी मेरा यही पॉइंट कर रहा है, मीट भी यही पॉइंट कर रहा है और हाई भी यही पॉइंट कर रहा है। अब इस केस में देखो six multiply by six, mid multiply by mid, छोटा है या बड़ा है किससे, एन से। अब हमने देखा नहीं आ रही है तो बड़ा निकल गया, तो क्या हम कह सकते हैं कि हमारा जो लास्ट एलिमेंट ये ये मिला, बट श्योर क्या है, कैसे चेक करेंगे ये। अब इसके लिए देखो, अब हम यहाँ पे बोल दिया कि यार देखो अब तुम सिक्स पे या पास आए, मीट तुम सिक्स आए, तो पता चल गया कि यार तुम ग्रेटर निकल गए, ग्रेटर निकल गए, तुम पीछे जाना होगा तुम्हें, तुम आगे निकल गए। तो क्या हम बोल सकते हैं कि इसके सिक्स के राइट वाली पार्ट की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी तो कुछ नहीं, सोचो कुछ नहीं होता, हमें इसके राइट वाली पार्ट की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे एक से लेकर अट्ठाईस तक वैल्यू होती तो मतलब कुछ लाई करती तो हम बोलते थे यहाँ से यहाँ तक तुम्हें ज़रूरत नहीं है क्योंकि तुम बड़े निकल गए। अब इसके पीछे वाला चाहिए, इसके पीछे चाहिए, ठीक है, इसके पीछे मान लो फाइव होगा, ठीक है, इसके पीछे वाला चाहिए, मतलब ये वाला कंडीशन, ठीक है। अब क्या करोगा इस केस में हमने मतलब ज़्यादा निकल गया, इसको कैंसिल करते हैं तो मेरा लो कहाँ पॉइंट करेगा, जो मेरा हाई कहाँ है, हाई यहाँ पे है, तो हाई क्या करेगा, हाई को माइनस वन कर देंगे, हाई क्या हो जाएगा, हाई माइनस, हाई को, हाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, मिड माइनस वन कर देते हैं, यही ना करते हैं। तो हम लोग क्या कर देंगे, मिड माइनस वन, हाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, मिड माइनस वन, तो मैं कहाँ पे हाई मेरा लाई करेगा, यहाँ पे करेगा, ठीक है, हाई मेरा यहाँ चला जाएगा, ये पीछे चला जाएगा। तो क्या हम कह सकते हैं कि ये मेरा आंसर होगा, जब हमारा, जब तीनों वैल्यू एक पे एक ही जगह पे लाई कर जाए, और फिर हम एक और कंडीशन चेक करेंगे, जैसे ही मेरा मीड से, मीड से छोटा हुआ है, मतलब इससे छोटा होता हम कह सकते हैं ये मेरा आंसर है। ये हम इसलिए बता रहे हैं, ये केस इसलिए चेक करें, इसमें हमें एक्स्ट्रा आंसर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो हम लेके चल रहे हैं ना, सॉरी ये वाली केस, ये वाली केस जो लेके चल रहे हैं, इसकी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें, ठीक है, ये आंसर एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम इसी से ब-, इसी से पता कर पाएंगे कि यार जब हाई मेरा माइनस, मतलब यहाँ पे मीड माइनस वन कर इसी हाई को रिटर्न कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि लास्ट यही था, लास्ट मेरा यही वाले को रिटर्न कर देंगे। कैसे करते हैं आगे करके देखते हैं तो ज़्यादा अच्छे से क्लियर समझ में आएगी, ठीक है। हमने क्या बोला था, हमने बोला था कि भाई तुम क्या करो, एक लो ले लो, लो कहाँ स्टार्ट करो, जीरो स्टार्ट करो, सॉरी वन से स्टार्ट करो, हाई कहाँ से स्टार्ट करो, हाई मेरा एंड हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करो तुम वाइल लूप चला दो, कहाँ पे लो छोटा है और इक्वल है, कहाँ तक, हाई तक, यहाँ तक चलाओ, ठीक है, यहाँ तक चलाओ। उसके बाद मिड निकाल लो, मिड इज इक्वल टू क्या हो जाएगा मेरा, low plus high divided by two, ठीक है। अब हमने एक वैल्यू निकाल लेते हैं, वैल्यू में जो भी हम एम मल्टीप्लाई बाई एम बार बार नहीं करेंगे, एक बार निकाल लेते हैं, ठीक है। अब हमने क्या बोला, ठीक है, अब लिखा इफ, इफ वी छोटा है बड़ा है किससे, एन से, यही कंडीशन चेक कर रहे थे ना, जब ये कंडीशन हो तो हम लोग यही चेक कर रहे थे ना, जब ये कंडीशन हो यहाँ पे जब ये क्या, जब ये छोटा मिल रहा था, यहाँ पे देखा छोटा है तो हम लोग हाई वाले को कैंसिल कर रहे थे, ठीक है, हाई वाले को हटा, अब हाई की ज़रूरत नहीं थी, लो की ज़रूरत पड़ती थी बस। तो यहाँ पे क्या कर दो, तो तुम क्या कर दो कि जब हाई वाले कैंसिल कर दो तो मेरा जो मिड होगा, ठीक है, जो मेरा लो होगा, लो क्या हो जाएगा, मिड। हम लोग यहाँ पे आ रहे थे जब हमारे पास छोटा एलिमेंट मिल रहा था, ठीक है, ये केस में यहाँ पे मिल रहा था ना, यहाँ पे क्या, यहाँ पे ये देखो यहाँ पे छोटा मिल रहा था, इसके बीच में लाई कर रहा था, तो हम लोग क्या करें, इसको कैंसिल कर दो भाई, हमें पास छोटा तो मिल चुके हो, तो हमें बड़ा एलिमेंट चाहिए तुमसे, तो हम लोग क्या करते हैं, मीड प्लस वन कर दे रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे लोगों को क्या कर देंगे, मीड प्लस वन कर देंगे, ठीक है। अदरवाइज अदरवाइज हाई को कर देते हैं क्या, मीड माइनस वन, बस। अब हम लोग क्या रिटर्न कर देंगे, यहाँ पे हाई को रिटर्न कर देंगे, यही मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब करके देखते हैं, अब ये सक्सेसफुल सबमिट हो भी जाएगा, देख सकते हो आप लोग। तो बहुत सिंपल सा लॉजिक है, थोड़ा सा आप लोग कॉपी पेन लेके इसको ड्राई रन करके सोचिएगा, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ये बहुत ईजिली प्रॉब्लम है, देख सकते हो सक्सेसफुल सबमिट हो गया। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करेंगे यार इस प्रोग्राम की, तो आप लोगों को पता है यार ज़्यादा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी नहीं लगी, लॉग एन में ही ये हो गई, ठीक है, लॉग एन लगी और space complexity O of N लगी। तो ठीक है यार, इस वीडियो में यही है। बाकी वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। बाकी ऐसे हम सेकंड प्रॉब्लम का डिस्कस करेंगे नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ, तब तक के लिए बाय बाय।